नमस्कार, ABP गंगावे आपका स्वागत है, मैं रोहिद सिंग सावल और आप देख रहे हैं देश प्रदेश का सबसे दमदार शो बात पुछ भेगी जिस तरह किसी कंपणी की बैलेंश शीट को उसके आर्थिक सिहत का बैमाना माना जाता है उसी तरह राजनितिक दलों की बैलेंश शीट में किसके पास कितने विधायकों और सांसदों की संख्या दर्ज है इससे उसकी सियासी सिहत का पता चलता है इस मामले में सपाय स्वक्ष संक्रमन काल से गुजर रही है आजम खान के बाद आज उनके बेटे अब्दुल्ला आजम की विधान सभा सदस्यता भी रद्ध हो गई जिससे समाजवादी पार्टी के विधायक दल में एक संख्या कब हो गई यानि उसकी बेलेंश शीट कमजोर हो गई अब्दुल्ला रामपूर जिले की स्वार टांडा सीट से पिछले सान विधायक चुने गए थे इससे पहले भी उनकी सदस्यता एक बार रद्ध की जा चुकी है अब विधान सभा सचिवाले ने स्वार टांडा सीट को खाली घुशित कर दिया है भाजपा ने सपा पर चुबने वाला हमला बोलते हुए कहा है कि जैसा रामपूर सीट को उपचुना में सपा से छिन लिया उसी तरह अब स्वार टांडा में भी कमल का परचम लहराई भाजपा के ऐसे दावेदारी पर सपा भड़क गई पार्टी का रोप है कि भाजपा विपक्षिय दलों को खत्म करने की साज़श कर रही है दो दिन पहले MPMLA कोट ने आजम खान और अब्दुल्ला आजम को सरकारी काम में बाधा डालने के मामले में दो-दो साल की सज़ा सुनाई थी एक तरफ सियासी खमासान का शोर तेज है तो दूसरी तरफ आजम खान और अब्दुल्ला आजम खामोश है आखिर ये खामोशी क्या कहती है क्या आजम परिवार का सियासी रसूख महसंकट में आज बात तो चुभेगी में करूँगा इस खबर का पूरा विश्लेशन आप बने रही है मेरे साथ और देखते रही है बात तो चुभेगी आजम खान के परिवार में अब कोई विधायक नहीं रहा रसूख वाले दिन लद गए ऐसा कुछ लोगों का कहना है ये वक्त आजम परिवार के लिए गर्दिश जैसा है इसलिए रामपुर में खामूशे दिख रही है एक तरफ आजम परिवार मुकंदमे के भावर में है तो दूसरी तरफ सजा की परिस्त भी लंबी होती जा रही है जमानत पर वक्त गुजर रहा है इस पर भाजपा कह रही है कि जिसकी जैसी करनी वैसी भरनी दावा है कि अभी पिता पुत्र को कई और मामलों में सजा हो सकती है अब आजम परिवार में कोई विधायक न बचा अब दुल्ला आजम को महंगी पड़ी दो साल की सजा अब दुल्ला की विधायकी रद स्वा टांडा सी खाली घोशित जेश में ये पहला ऐसा मामला साबित होगा जहां पर एक ही विधायक की दोनों बार विधायक बनने के बाद तोनों बार कोट नहीं उनकी विधायकी को छीना पहले आजम की विधायकी गई फिर बेटे की सदस्यता नहीं बची माननी नियाले ने उसमें आदेश किया है उसमें मैं कुछ किपड़ी नहीं करना चाहता हूँ लेकिन कांसिटिशनल एक छोटी विंच के आदेश के बाद वो एक बड़ी विंच बनी है जिस पर उन नियाले में जा सकी है मुबारक बाद योगी जी ऐसा करिए कि आपको विपक्ष की कोई जरूवत तो है नहीं तो पूरा जो सदन है पूरा जो विपक्ष है इसकी सदस्ता आपरत कर देए अकेले सदने बेची है वो सबके लिए समान है उसी केंडू के सदस्ता गई है चाहें पहली बार गई हो चाहें दूसरी बार गई हो अपर आज जितनी बार भी करेंगे उतनी बार उसका डंड मुकर्णर होगा आजम के रसूख पर महसंकत साख पर सवाल जवाब से तौबा तौबा स्वार टाड़ा सीट के खाली होने का अलान होते ही भाजपा ने उपचुनाब की तैयारिया भी शुरू करती है अभी जुबानी तोर पर महल बनाने की कोशिश शुरू हो चुकी है जो जल्दी जमीन पर भी देख सकती है डिप्टी सीम केशु प्रसाद मौरेय ने का कि समाजवादी पार्टी अब समाप्तवादी पार्टी बनने की तरफ तीजी से बढ़ रही है और सौार सीट पर भी रामपूर की तरह कमल खिलेगा अब सब की नजर इस बात पर है कि यहां कब तक उप्चुनाब होता है और इसके अलान के बाद सब और भाजपा की तरफ से कैसी बिसाद बिचाई जाए आजम खान के बेटे अब्दुल्ला आजम की विधान सभा सदस्चता रद्ध होने की खबर ने समाजवादी खेमे में मायूसी का माहौल बना दिया तो भाजपा की जैसे बरी मुदा फूरी होगे अब दावा है कि जिस स्वा टांडा सीट पर कल तक सपा का पर्चम लहराता था उस पर उप्चुनाओ के बाद भाजपा का जणडा दिखेगा जैसे हमारे आकास सकसेना जी मुहमद आजम खांकी खाली जो सीट रिक्त हुई थी वहाँ चुनाओ हुआ जीत करके आए वैसे ही जब भी चुनाओ होंगे हमें विश्वात से बाजपा के विधायक वहाँ से चुन करके आएंगे भाजपा कह रही है जो जैसा करता है वैसा भरना परता है तावा है कि अभी सजा का सिलसिल लंबा हो सकता है जैसी करनी वैसी भरनी ये बहुत पुराना मुकदमा था जिसमें आज उनको सजा हुई है उनके मेंबर्शिप गई है और अभी उन पर कैई सारे अभी मामले बाकी हैं हाला कि उनको सजा मिलेगी एक 400 विशी का मुकदमा भी उन पर है जो लगभग सावित हो गई होगा भाजपा के खेमे में सबसे ज़्यादा हल चल रामपुर में है जहां कभी आजम का डंका बजा करता था लेकिन आज हालत ये है कि आजम परिवार से कोई विधायक नहीं बचा पहले खुद आजम खान ने अपनी विधाय की गवाई और अब दो साल की सजा के बाद बेटे आजम माननी ये ना रहिए जिस तरीके से मुरदबाद MPLA कोट का निर्ने आया है वो अपने आपने आपने आत्यासी है और देश में ये पहला ऐसा मामला साबित होगा जहां पर एक ही विधायक की दोनों बार विधायक बनने के बाद तोनों बार कोट नहीं उनकी विधायक मामला हेट स्पीच के एक केस में तीन साल की सजा सुनाए जाने का था 27 अक्टूबर को आजम को रामपूर के स्पेशल MPLA कोट में सजा सुनाई थी और 28 अक्टूबर को यूपी विधानसभा सचीवाले ने पत्र जादी कर रामपूर सदर विधानसभा सीट से आजम की सदस सेतार रद्द करने की गोशना कर दी इसके बाद रामपूर विधानसभा सीट के लिए दिसंबर में उपचुना हुआ जिसमें भाजपा के आकाश सकसेना ने इस मुस्लिम बहुल विधानसभा सीट पर कमल खिला दिया आजम ने इस सीट पर अपने करीबी आसिम राजा को म अब केवल केवल न्याय है और अपराध ही चाहे कोई भी हो पकड़ा जायगा उसको सजा मिलेगी इसमें फिर भारतेनिता पार्टी जीतेैं और भारतेनेता प़ाटी ने साबित किया है कि हम धर्व में जाती मजभ पंत आब कोई दिवार नहीं है सबका सास, सबका विकाफ, सबके विश्वास के साथ भारतेनेता पाटी आगे बढ़ रही है और उसने रामपूर आजम गड़ जीता है इस बार स्वार भी जीतेंगे हैं अब्दुल्ला आजब दो बार विधाई की गमाने वाले पहले नेता हैं भाजपाई से करनी की सजा बता रही है तो सपा कह रही है कि भाजपाने विवक्ष को खत्म करने की साजिश रची है निर्वाचन आयोग ने और विधान सभा ने उसके लिए बेवस्थाइं बनाय रखी है मानि नियाले ने उसमें आदेश किया है उसमें कोई टिपड़ी नहीं करना चाहता हूँ लेकिन कांसिटिशनल एक छोटी विंच के आदेश के बाद वो एक बड़ी विंच बनी है जिस पर उन नियाले में जा सकते हैं और अपने गिर्वांस कहेंगे और हम सब पार्टी के लोग उमीद करते हैं कि नियाले ने पहले भी उनको नियाए दिया है उनको नियाज देने का काम करें जाए रामपूर जिले में कुल पांच विधान सभा सीटे हैं रामपूर सदर, स्वाटांडा और चम्रवा सीट पर 2022 में सपा की जीत हुई थी जबके मिलक और विलासपूर में भाजपा की जीत हुई बाद में हुए उप्चुनाओं में भाजपा ने सपा से रामपूर सीट छीन ली यानि अब तक भाजपा का रामपूर सिले की पांच में से तीन सीटों पर कब्सा हो चुका है और अब उसकी नसर स्वाट आंडा में संभावित को चुनाओं में जीत दर्ज करने पड़ है साफ है कि आने वाले दिनों में अब रामपूर की स्वार टांडा सीट सियासत के केंद्र बिंदू में रहने वाली है रही बात आजम खान, अब्दुल्ला आजम और उनके परिवार की तो विधान सभा सदस्यता रद होने के पैसले पर सर्फ खामोशी दिखती है एबीप गंगा के लिए फिरो रिपोर्ट वोक्यमंत्री योगिया देतना था आज कई बड़े सियासी मुद्दों पर दो टुक बात कहते होई नजराए वो लखनों में एबीप नेटवर्क के शिखर सम्मेलर में पहुंचे थे यहाँ उनसे हर बड़े मुद्दे पर सवाल किये उनसे पूछा गया क्या भविश्य में खुद को केंदर में देखना चाहेंगे या राज्य में इस पर सियम योगी ने सधा हुआ जवाब दिया भवक्य मंतरे ने कहा कि राजवनीती मेरा फुल टाइम जॉब नहीं है उन्होंने कहा कि मेरा अंतिम गंतव्य योगी ही बने रहना है सीम योगी ने इस दुरान अखिले श्यादवार राहूल गाधी पर तीखा तंज किया मैंने कभी नहीं कहा कि मैं प्रभानमंत्री बनने जा रहा हूँ मैं एक योगी हूँ और योगी के रूप में ही रहना चाहता ABP Network के शिकर सम्मेलन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो कुछ कहा उसके गहरे सियासी माइने हैं साफ संदेश है CM योगी से सवाल किया गया था कि आप भविश्य में खुद को केंदर में देखना चाहेंगे या राज्य में जवाब सुनिए भविश्य में आप खुद को केंदर में देखना चाहेंगे या राज्य में मैं अपने मठ में देखना चाहूँगा ये तो इसको बहुत पहले आज सितीस साल पहले ले चुका हूँ नहीं पर आप टो आप राजनीती में हैं क्या दिने मेरा पुर्ट टाइम जॉप नहीं है कभी मैंने इस वाट को नहीं का कभी नहीं तख राजनीती को कभी भी अपना सब कुछ मान करके नहीं किया, हाँ, एक जमिदार नागरी के नते और एक योगी नेतरुत्व देने की सामर्थे भी रखता है, इस दिस्ते उस सुनोते को स्विकार किया है राज काज के अपने अंदाज पर मुख्यमंत्री योगी ने दो टू कहा कि अफसर शाही सही धंग से काम करे, इसके लिए साकती जरूरी है सियम योगी ने दो टू कहा कि विपक्ष चाहे जो कुछ कहे, लेकिन मेरा सन्यास जीवन समाज के लिए है किसी को गलत फेमी होगी, कि मैं अपने ले करता हूँ, कुछ नहीं करता मैं अपने ले जिस दिन मैंने सन्यास की दिखसा ले ली है न, उस दिन हमने तैक कर लिया कि अपने ले कुछ नहीं करना है जो करना है देश के लिए करना है, समाज के लिए करना है और इसलिए एक पढ़ाओ है, ऐसे पढ़ाओ अचानक नहीं आते 2024 के चुनाओं में विपक्षी दलों की चुनाओती को लेकर ABP नेटवर्ट के शिकर्ट सम्मेलन में पूछे गए सवाल पर CM योगी ने कॉंग्रेस पर चुबने वाला हमला बोला देखे विपक्ष के पास कोई दम नहीं है मुझे एक बात बताईए CM योगी ने इस दोरा समाजवाती पार्टी और अखिलेश यादव पर भी चुबने वाला प्रहार किया लखनौ का नाम बदलने को लेका छड़े सियासी घमासान पर भी सीम योगी ने अपनी सरकार का रुख साफ कर दिया इशारा साफ है कि लखनौ फिलहाल लखनौ ही बना रहेगा इस दोरान उन्होंने बेगम हजरत महल का खास जिक्र किया और उन्हें 1857 की क्रांती की विरांगना बताया योगी ने कहा कि लखनौ का इतिहास काफी प्राचीन ह और हर दोर में इसकी पहचान महापुरुषों से जुड़ी रही है। और सभी भाजपा के खिलाब विपक्षी पार्टियां हैं वो मिल करके दिल्ली में सरकार बनाएगी समाजवादी पार्टी उसमें सबसे बड़ी पार्टी होगी और अखले शादो जी देश के अगले नए प्रधान मंत्री होंगे। सीम योगी के ताजा बयान पर सपाने चुबते हुए तीर छोड़े हैं। अबी लखनो के रूप में जाना जा रहा है लखनो ही रहेगा। साफ है कि सीम योगी के राजकाज पर दिये गए ताजा बयान पर सियासी गलियारों में हलचन तेज हो गई है। एबी पी गंगा के लिए प्यूटर रिपोर्ट। हिंद अर्शद मदनी को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने इशारों के मदनी को कूप मंडुक बता रहा है। क्या दोहजार चौबीस के चुनाओं में भाजपा का एजेंडा हिंदू राष्ट को लेकर रहने वाला है। यहाँ एक सांस्कृतिक सब्दावली है जो भारत के हर एक नागरिक के लिए फिट बैढ़ती है उसकी सांस्कृतिक नागरिकता के दिश से। भारत का कोई बेगती हज करने के लिए जाता है उसका संबोधनवा हिंदू का होता है हिंदू नाम से जाना जाता है हिंदू राष्ट की बात सिर्फ स्यम योगी ही नहीं कर रहे अलग-अलग मंचों से कभी कोई बाबा इस बात को कहता है तो कभी कोई दूसरा शक्स, उधर्ट पॉंग इसका जवाब है कि ये देश सम्विधान के हिसाब से भी चलेगा भारत के सम्विधान के उनसार, अमबेटकर जी, डाक्टर राजियन पर साथ, पंडिजवालाल नहरू, सरदार पठेल ने सबसे मिल जूल कर चुकि भारत बहुधर्मी रास्ट, बहुभासी रास्ट, यहां जनजाती है परमपराएं, इसे एक सेकुलर, जिसे अब हम कहते हैं कि हमारा धर्म निर्पेक्ष नी, पंत निर्पेक्ष देश है पिछले कुछ दिनों से देश की सियासत में धर्म की बात का दायरा कुछ ज्यादा ही बढ़ गया है, कभी हिंदुवादी संगठों के तरफ से कुछ तावे होते हैं, तो कभी महमूत मद्मी और अर्शक मद्मी जैसे मुस्लिम चेहते, कोई बयान देकर माहौल गर्मा देत मतनी साहब जो है, बुजर्ग हैं, और काफी उम्रत राज हैं, बुजर्ग होने के नाते मैं उनका सम्मान करता हूँ, लेकिन जो उन्होंने पढ़ा है वही तो बोलेंगे, देखे, कमी, जो उनको पढ़ाया गया वही तो, इसी को स्वामी बेवेका नंद्र जी ने कहा था, कूप मंडूप कूए में एक बार, एक बाहर का मिड़क आ गया है, कूए में गिरा तो, कूए में जो मिड़क थी, उसने कहा कि भई तुम कहां से आये हो, उसने कहा थाब मैं समुतर से आया हूँ, तो का इस समुतर कहां है, उनने कहा थे, बाहर बहुत बड़ा समुतर है, का इस समुतर क्या होता है, का था आजल है वहाँ, कहा कि उसने एक कोएं के अंदर एक जगे से दूसरी जगे छलांग लाए गया कहा इतना इससे भी बड़ा कहा भी भाहत बड़ा है तो उसे में वो जगड़ पड़ा कहा कि वही तुम जुड़ बोलते हो तो जिसने दुनिया देखी ही नहीं है हो तो यही बोलेगा स्वामी प्रसाद मौरे ने सियासत के अध्याय में राम चरित मानस की जो विवादित किताब लिखी उसके पन में हर रोज बढ़ते जा रहे हैं स्वामी प्रसाद मौरे हर रोज इस मुद्दे पर ट्वीट कर रहे हैं इस बार उन्होंने लिखा देश के धर्माचारेगन जितना बहस मानस की संदर्भित चौपाईयों के अर्थ का अनर्थ बताने में लगे हैं यदि यही बहस धर्न के नाम पर महिलाओं, आदिवासियों, दलितों और पिछडों को तती दिन प्रतारीप वो अपमानित होने से बचाने के लिए करते तो शायद इनके सम्मान का रास्ता निकल सकता है यानि स्वामी के संकेत साफ हैं, वो इस मुद्दे को लंबा खींचना चाहते हैं और अपने उन विरोधियों से लगातार लड़ते रहेंगे, जो उनकी सोच पर सवाल उठा रहे हैं कैबनेट मंत्री संजय निशाद ने तो स्वामी को इशारों इशारों में अधर्मी तक कह दिया स्वामी पर भाजपा के नेता इस कदर हमलावर हैं कि कोई उन्हें अधर्मी कह रहा है तो कोई उनकी तुलना रावन और कंस से कर रहा है आप सब लोग जानते हैं कि हर यूग में अगर राम थे तो रावन भी था अगर कृष्ण थे तो कंस भी था यह दुकुल में अगर कृष्ण पैदा हुए तो उसी वंस में कंस भी तो पैदा हुआ तो कहने का अर्थ मेरा ये है कि अगर इस यूग में भी कल यूग में भी अगर भरवान को मानने वाले लोग हैं भगवान की पूजा करने वाले लोग हैं धर्म को मानने वाले लोग हैं तो अधर्मी भी हैं तो जो अधर्मी होगा वो तो ऐसी ही बात करेगा वो हमारे धर्म क खिलाब बात करेगा। सवामी सवाल उठा रहे हैं। सवाल उठते हैं। तो कभी विरोधी हमलावर होते हैं। यानि ये मुद्दा इतनी जल्दी शांत होने वाला दिखाई नहीं देता। यूपी में हो रही इस तरह की सियासत पर स्रियम योगी ने भी सपा पर चुभने वाला प्रहार किया है। वही लोग इस परकार का कारे कर रहे हैं। डेबलमेंट के मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए, अपने वजूद को बचाने के लिए। उनके द्वारा की जारी एक छट पटाट मात रहे है। इसके लगा कुछ नहीं है, इसमें कोई दम नहीं है, और जहां तक कोई भावनाओं के साथ खिलवार करेगा तो सरकार ने एक्सन लेही लिया है। स्वामी प्रसाद मौरे हों या अखिलेश यादों, इस मुद्दे को राजनीती के बजाए सामाजिक नजरिये से जोड़ कर उठाना चाहते हैं। लेकिन विरोधियों का दावा है कि मानस प्रकरन सापा की शुद्ध रूप से जातिवाद वाली राजनीती की रननीती है। एबीपी गंगा के लिए ब्यूर रिपोर्ट बात करते हैं कानपूर दिहात के उसंगनी कानट की जिसके आग तो बुझ गई लेकिन सवाल अभी भी सुलग रहे हैं। विरोद और सवालों के बीच आज इस घटना में जानकवाने वाली माप बेटियों का अंतिम संस्कार किया गया। लेकिन सवाल अभी भी जिन्दा है कि इस कंभीर मामले में गुनाकारों का हिसाब कब होगा। हलांकि मामले में मैजिस्ट्रिल जान्च के आदेश दे दिये गए हैं साथ ही आरूपी स्ट्रियम को भी निलम्वित कर दिया गया है। कानपुर देहात के बरौली गाउं की घटना ने उत्तर परदेश का माहौल गर्म कर दिया है। योगी सरकार से सख्ट एक्शन की मांग के बीच पेडिफ परिवार ने उन्हें तक मा बेटी का अंतिम संसकार किया। मा बेटी की जलकर मौध हो गई थी और अब अन्तिम संसकार किया जा रहा है। कानपुर के बीचूर में दुनों की जो शब हैं उनकी अंतिम क्रिया की जा रही है, अंतिम संसकार के लिए अगनी उनकी लगा दी गई है। पूरे विदी विधान के साथ जो अंतिम करिया होती है उसको किया गया है भारी पुलिस के पुलिस प्रसाशन के सुरक्षा इंतिजामों के बीच जिस तरह से यह घटना हुई थी मडोली गाउं में और चिला प्रसाशन पुलिस की टीम अतिक्रमन को हटाने पहुची थी और प्रमिला दिक्षित और उनकी बेटी निहा दिक्षित की इस अगनी कांड में जाल करके मौत हो गई थी हो दिल दहला देने वाले इस मामले में सरकार का एक्षन ही जारी है आरोपी स्पियं ग्यानवेश्वर प्रसाद को निलम बिद कर दिया गया है जबके लेकपाल और ज एक पजवार के दो सदस्यों का जाना हम सब लोग उससे दुखी हैं और सरकार के नाते भी व्यक्ति के नाते भी मैं कह सकता हूं कि जो चला गया है अब उसको हम वापस तो नहीं ला सकते हैं लेकिन उसके जो दोसी हैं जाज भी चल लई है मुकदमा भी दर्ज कर लिया गय है गिरफतारियां भी सुरू हो गई हैं किसी दोसी को बखसेंगे नहीं देगे फायर इसमें जो पीडित परिवार था जो उनोंने जो तहरीर दी थी उस पर एफायर दर्ज हो चुका है और उसमें जो भी उसमें अभियुक्त है तो एक गिरफतारी हो चुका है इस पर और इस जगन्य मामले में लेख पाल से लेका डीम तक आरोपों के घेरे में हैं। वेडित परिवार का दावा है कि कई बार बात करने की कोशिश हुई थी, लेकिन किसी ने एक बार भी बात नहीं सुनी। दोसी इसमें लेक पाल से लगा के डीम तक है। वारी कोई बात नहीं सुनी गई है। और ये मारे गाउं के बारा लोग दोसी हैं। चुंकि उसमें एक गोरो दिछित हैं। उनके बुगा का पट्टा हुआ था। पट्टा वो अबैद है। चुंकि इनका आधर सनगर रावतपुर गाउं में बिवा हुआ था। तलाग हुआ नहीं है। तो पट्टा होना नहीं चाहिए था। मंगलवार की राव पोस्ट मॉटम के बाद परीजनों को माँ बेती के शाओ दिये गए थे। डिप्टी सीम ब्रदेश पाठक ने खुद पेड़िट परिवार से फोन पर बात की थी। लेकिन अब इस घटना के बाद सरकार के भीतर से भी तल खावास निकलने लगी है। ऐसे अधिकारियों को ऐसे कर्मचारियों को जिनके अंदर मानवी संवेदना सूनने हो चुकी है उनको चिन्हित करके निश्चितुरूप से पूरे प्रदेश में कभीहान चलना चाहिए और इस तरह की करवाईया होनी चाहिए। लोगों में इस घटना को लेकर किस कदर घुस्ता है इसका एक वीडियो भी सामने आया। जब मृतक मा बेठी का रात के वक्त पोस्मोटम हो रहा था तब मंत्री प्रतिभाशुकला और उनके पती अनिल शुकला वार्सी वहां पहुँचे थी जिनका कुछ लोगों ने विरोध किया और नौबर हाथा पाई दका गए। मंत्री के पती अनिल शुकला वार्सी ने युवक का गिरेबान पकरने की भी कोशिश थी। एस दोरां मंत्री प्रतिभाशुकला के सामने उनकी ही सहयोगी ने हाथा पाई करने वाले युवक को भत्ती भत्ती गालियां दी। जिस वक्त ये हाथा पाई हो रही थी तब अपर पुलिस अधिक्षक के साथ कई पुलिस कर्मी भी वहाँ मौझूद थी। से CBI जांच की मांग की गई है साथ इस मामले की मौनिटरिंग की ही मांग है याचिका करता ने कहा है कि इस मामले से जितने भी अधिकारी जोड़े हैं उन्हें फौरण निलम्बित किया जाए एबीपी गंगा के लिए कानपूर देहाद से विकास भीमान के साथ रतिश्ट कानपूर देहाद के इस मामले पर सियासत भी तेज है समाजवादी पार्टी समय तमाम दलो ने सीधे सरकार की बुल्डोजर नीती पर सवाल उठाए आज इस घटना पर मायवती का टूइट आया उनके निशाने पर भी बुल्डोजर ही था मायवती ने कहा कि सरकार को अप कानपूर के मंडल आयुकत राजुशेखर और ADG कानपूर जोन आलोख सिंग इस टीम में शामिल किये गए हैं एक सप्ताह में ये SIT टीम सरकार को पुरी रिपोर्ट सौंपेगी माना जा रहा है कि इस रिपोर्ट के आधार परियाधिकारियों पर कारवाई की जाएगा कानपूर देहात में बुल्डोजर की कारववाई के बीच मा बेती की जल कर मौत हुई और ये मामला सियासी लप्तों में खिर गया समाजवादी पाटी लगाता मोचा खोले हुए है निशाने पर बुल्डोजर लेकर पहुँचने वाले अधिकारी हैं और सवाल सीधे सरकार से है कुछ JCB के ड्राइवर को जो पंदरा सो रुपई की नोकरी करता था लेकपाल को कुछ पुलिस करमचारीयों को को कि उसमें निम्ढ progressing है कि क्या ये क्यों जिम्मेदारी और तैटत्यों में नहीं नहीं है प 77 पुलिस थींव 4 पहुच करके दो लोगों को उनके सामने जिंदा जंती हुए मंगलवार को सापा का डेलिगेशन विरित परिवार से मिलने जा रहा था लेकिन अलग अलग जिलों पुलिस ने सभी को रोप दिया अब इस मुद्धे को लेकर सापा ने सियासी हमले तेज कर दिये हैं अब रिली से निकले नो जगे पुलिस लखनोग से निकले ऐसा लग रहा था कि कोई बहुत बड़ा दाकू वो इधर से बुज़ने वाला जगे जगे नाके बंदी अंधिता बदरका में पूरी हाइवे को बंद करके हमें रोक लिया गया दो लोग जल जल करके मर गए हैं गुहार लगाते रहे आग लगा दी आग लगा दी बचाने वाला कोई दर सरकारी तन सामने ख़़ा था तो ये घटना तो उससे कई गुना बड़ी है इरफान सुन की घटना में बड़ी कारवाई हुई है और सजा मिली है जेल गए हैं पतियां सीजुई हैं गैंगिस्टा रेक्ट लगा है अब हम समझते हैं कि उससे बड़ी घटना में उससे बड़ी कारवाई होनी चाहिए और जो असल मुल्जी में उनको इस कारवाई के सामना करना चाहिए कानपुट की घटना के बार विडोधियों के निशाने पर भो बुल्डोसक है जिसे सरकार कानून वे उस्ता कायम रखने की श्रेणी में सब से उपर गिनाती है नेता जब भी जाते थे बुल्डविजर के नाम पर ताली बजाते थे, ताली बजाते थे, देखा होगा, और देखना अब कुछ आने वाले समय में, ये अब सिर पिटेंगे, और इसलिए सिर पिटेंगे, आप देख रहे हो गए, जब वहां पर कोश्मार्टम भी नहीं था, मा बेटी का, वो समय ये लोग लखनव में, ताज होटल में जस्न मना रहे हैं। और अबात अबास संसारी की, जिसे आज भारी सुरक्षा के बीच चित्रकूट से कासकंज जेल में शिफ्ट किया गया। चित्रकूट जेल में हुए निकहत और अबास के मिलन कांट के बाद, अबास संसारी का पता बदल गया है। विधायक अबास संसारी को भारी सुरक्षा के बीच कासकंज जेल पहुँचाया गया। यानि अब मुखतार परिवार के तीन सदस से यूपी की तीन अलग-अलग जेलों में है। माफ्या मुखतार अंसारी जहां बांदा जेल में बंद है, वहीं विधायक अबास अंसारी कास गंज की काल कोट्री में कैद है। जबके निकहत अंसारी को अभी भी चित्रकूट जेल में ही रखा गया है। दौन मुक्तार अंसारी के विदाएक बेटे अब्बास अंसारी की असली जेल यात्रा की शुरुआत हो चुकी है और इस समय कासगंग की पचलाना जेल में आप देख सकते हैं कि तमाम अधिकारियों की मौजूदगी में कड़ी सुरक्षा के बीच अब्बास अंसारी को जेल के अंदर भेजा जा रहा है शिप्ट किया जा रहा है तस्वीरों में देख सकते हैं कि करीब एक दरजन गाडियों के काफिले में आप देख सकते हैं जो आईसर नम्मर की गाड़ी है जिस पर जाली लोहे की बनी होती हो उस पर पर पड़े पड़े हुए है इसमें ही अब अंसारी है लेकिन पूरी तरह से उसको कवर कर दिया गया है दो गाडियां बिल्कुल सेम तरह की गाडिया है ऐसे मैं आप इस बात को कैलकुलेट नहीं कर सकते कि किस गाड़ी में अबास अंसारी है चित्रकूट जेल में वैसे तो निकहत अंसारी का कई दिनों से आना जाना लेकिन इस बार जब बारह फरवरी को अबास की बर्थ दे पार्टी की प्लैनिंग चल रही थी तब ही ये भंडा फूट गया अबास अंसारी को चार थानों की फोर्स और दस गारियों के साथ चित्रकूट से कास गंज की सैव करवाई गये मैं और ओठ गॉचे कर देखिए जो लाया जा रहा है चित्रकूट जेल से मैं दिखा दू आपको इस वैं मैं अबबास अंसारी है चित्रकूट जेल से यहां से पचास यहां 30 किलो मीटर दूर पचलाना जेल ले जाया जाएगा अब्बास अंसारी को इसी वेन में अब्बास अंसारी है मैं दिखा दूँ आपको यह तस्वीर है यह अब्बास अंसारी का काफिला कास गंज पहुत चुका है जाहिर है अब्बास की जेल बदली के बीच कोई अन्होनी ना हो इसके लिए पूरे इंतरजाम किये गए थी कास गंज के जेल प्रशासन पर और ज्यादा जिम्मेदारी थी कास गंज की जेल में 59 कुख्यात अप्राधी बंग थी मोघतार का करीबी जुन्ना पंडित और शिर्प्रकाश मिश्रागी इसी जेंड में कैद है जुन्ना पंडित को मुखतार नहीं पंजाब के रोपर में शरंदिलाई थी ऐससे पहले जुन्ना पंडित चित्रकूट जेल में बंग था और 40 मुकदमों का सामना कर रहे जुन्ना पंडित में जेल में रहते हुए डॉक्टर और र्यापारी से रंगदारी मांगी थी आजमगार के T11 गैंग का मुख्याब फुन्तु सिंगी कास गन जेल में ही बंग है हम लोगों ने यहां पे शेत्रादिकारी नगर के अगवाई में एक कीम गठिती है जिससे कि यह जो ट्रांजिशन है यह बहुती तुरक्षा के द्रिश्टी से इसमें सभी इंतजाम हम लोगों ने किये हैं जिससे कि स्मूर्ट ट्रांजिशन हो सके कास गन जेल में जेल पुलीस अथारटी से भी हम लोग लगतार निरंतर संपर्क में हैं और उनके पूरे सईयोग कर रहे हैं जिससे कि किसी भी प्रकार की तुरक्षा के द्रिश्टिकत कोई तुक नहोंने पाए और हम लोग इसको लेकर लगतार निरंतर सतर द्रिश्टी बनाए रखते हुगा अब बास अंसादी के चल्वे अब कासकन जेल में भी सेक्योर्टी बढ़ा दी जाएगी जबके जेल मंत्री का कहना है कि अगर जेल का कोई भी अधिकाजी या कर्मचारी अवैद गत्विधियों में शामिल पाया गया तो उस पर सख्त करदवाई होगी माफियां के लिए कि जेल के अलाब कोई जगे नहीं है चितकूट में मैं कह सकता हूँ हमारे कुछ कर्मचारियों ने और उसको जो शुबधाय दी उसका हमने आठ लोगों को सस्पेंट किया और तुरंत अबबास अंसारी को हमने चितकूट से कास गंज में शिप्त किया है चितकूट जेल में जब अबबास और निकहत का मिलन कान सामने आया था तब जेल के ही आठ कर्मचारियों को सस्पेंट कर दिया गया था यानि कास गंज का जेल प्रशासन अबबास को लेकर बेहद सतर रहने वाला है अबबीपी गंगा केी लिए कास गंज से वंजीत गुप्ता के सामने तिन उपाद नहीं में जब दरसल निखत के पास से हुई बरामतगी को लेकर जाच चल रही है इसलिए इस केस में एडी की एंटरी हो गई अब बास अंसारी को चित्रकूट से कास गंज की जेल भेज दिया गया है ऐसे में अब निकहत अंसारी अकेले ही चित्रकूट की जेल में बंध है निकहत के लिए चुबने वाली बात ये है कि अब इस मामले में ED की भी एंट्री हो गई है चांच एजिंसी ने चित्रकूट के SP को पत्र लिख कर रिकॉर्ड मांगे हैं और मामले में भरष्टाचार की धारा लगने के बाद ED ने 90 शुरू करती है खबर है कि अब ED निलंबित अफसरों और पुलिस कर्मियों से पूछ तार्श कर सकती है चित्रकूट पुलिस ने ED को कई दस्तावेज मुहया करा दिये हैं हलांके इस मामले में चित्रकूट जेल के अधिक्षा, जेलर, टिप्टी जेलर और करमचारियों पर भरष्टाचार के आरोप हैं इसलिए ED आगे आई है सूत्मों के हवाले से कहा जा रहा है कि विधायक अब्बास अंसारी ने जेल में सुख सुविधाय हासिल करने और पत्मी से निजे मुलाकात करवाने के एवज में जेल के अधिकारियों और करमचारियों को लाखों रुपए के तोफे दिये थी ED ने धश्टाचार के इन ही आरोपों के मद्दे नसर अपनी जान शुरू की है जेल के करमचारियों ने सुविधा शुल्क लेकर अब्बास और निखत की मुलाकात करवाई थी ये बताया जा रहा है कि बहुत सारे महेंगे तोफे अब बास अंसारी ने जेल के जेलर से लेकर डिप्टी जेलर सुप्रीटेंडेंट और वार्डरों को उपलब कराये थे ये कौन-कौन से तोफे थे इसके लिए पैसा कहां से आया किस तरह से डील हुई इडी अब इन सब मामलों की चानमीन करेगी इडी की एक टीम जल्द चित्रकूर जाकर जेल में अधिकारियों और कर्मचारियों से भी मिलेगी एधर ने कहता और अबबास के मिलन कांड पर रैक्शन तेज हुआ तो दूसरी तरफ सियासत भी तेज हो गई शिवपाल यादव ने कहा कि विरोधी नेताओं और उनके परिवार के लोगों को जूठे मुकद्मों में हसाया जा रहा है यह भास्ती रंतापाटिक के सर्कार एवल विपच्च को परवाद करने का क्यांग करने है परवाद उत्राखन की सियासत की कॉंग्रिस के भीतर बयानवाजी पर खमासाज चिड़ा है हरक सिंग रावत और हरीश रावत के बीच जुबारी जंग जारी है ABP गंगा को दिये exclusive interview में हरक रावत ने कहा था कि मेरे कॉंग्रिस में शामिल होते वक्त ही हरीश रावत की मुझसे सारी नाराजगी दूर हो गई थी इसके बावजूद उनकी तरफ से नाराजगी की बाते ठीक नहीं है इस पर हरीश रावत ने कहा कि मेरे किसी से नाराजगी नहीं है ये कहने के बाद हरीश रावत इशारो इशारो में हरक सिंग रावत पर चुबने वाला तंज भी उनने कसा महरी साओ जी के मन में कहीं कहीं वो नाराजगी मेरे को लेकर होगी 2016 की अब भी आप उनने देखाया कि बिल्क बयान अब भी आया नाम लिये भी नाम उन्होंने जिस तरह इसारा किया अब उचित नहीं था इसलिए उचित नहीं था क्योंकि जब मैं कॉंगरेस पार्टी में सम्लित हुआ उसमें उनकी भी सहमत ही थी जी बिलकर अब एक बार अगर आपकी सहमत ही होगी किसी मुद्दे पर माप करने के बाद भी या पार्टी में समलित होने के बाद भी, हम उन बातों को दोराएं, जिन बातों को होते वे भी, हमने पार्टी में समलित कर लिया किसी को, तो आज ये दोरानी की जरूत नहीं थी, लेकिन फिर भी, वो बड़े हैं, वो खुछ भी कह सकते हैं. किसने कहा मैं किसी से नाराज हूँ, तो इसले जब मैं किसी से नाराजी नहीं हूँ, तो फिर टिपणी करने का कोई सवाली प्यदा नहीं होता है, नो टिपणी, नो कोमेंट, ठीक, अच्छी बात है, हम तो गहरे हैं, जो जिनको सांत लेकर के गए थे, उनको भी सलाद है कि यह कहा कि इन पापियों के साथ हो, और उनको पापियों के गले क्यों छोड़ा रहे हैं, उनको भी वापस लाएं.